मुस्लिम क्षेत्र है जहाँ वहाँ पर रात को एक मदरसे में कुछ लोग दरवाज़ा कुंडी खटखटाते हैं। जब कुंडी खोली जाती है तो तीन चार लोग वहाँ खड़े होते हैं। वो अंदर घुसते हैं, अंदर लड़कियों का हॉस्टल भी था, वहाँ जा कर के दो नाबालिग बच्चियों को उठा के ले जाते हैं और रात भर नदी किनारे उनके साथ गैंगरेप होता है। सुबह उनको लाके हॉस्टल मदरसे के गेट पे फेंक देते हैं। एफआईआर दर्ज नहीं हो पाती है। क्यों नहीं हो पाती है? किसका संरक्षण होता है उस पर? उस समय सांसद थे Atique Ahmad, विधायक थे अशरफ। अतीक कोई फरिश्ता नहीं थे, अतीक एक माफिया थे। और माफिया का अंत जो होता है वो इसी प्रकार होता है जैसे हुआ।
जी।
एक माफिया जब पैदा होता है तो उसके नाम की एक गोली बन जाती है। वो गोली अब चाहे उसको किसी पुलिस वाले ने मारी हो और चाहे किसी अपराधी ने मारी हो, लेकिन गोली से ही मरता है वो। तमाम हिसाब देख लीजिए, जितने भी हिस्ट्री में रहा है सब देख लीजिए, अपराधी गोली से ही मारा गया है। ठीक है। दूसरी बात ये, जो इसको सांप्रदायिक रूप देने की कोशिश की जा रही है, ये सरासर गलत है। इसका सांप्रदायिक रूप देना कि मैं बिल्कुल विरोध में हूँ।
अहमद ने खुद कहा था कि मेरी जब हत्या होगी तो उन्होंने कहा था या तो मुझे एनकाउंटर में मारा जाऊंगा, पुलिस मारेगी, या तो मेरे बीच का ही कोई व्यक्ति होगा।
कि ये तो सभी अपराधी जानते हैं कि उनकी मौत कैसे होनी है। ये कोई आकाशवाणी उन्होंने नहीं करी है, ये तो सभी जानते हैं कि गलत किया तो गलत ही मार, गलत तरीके से मारा जाऊंगा मैं। तो अतीक का जो जन्म हुआ ना, तो मैं तो बचपन से देखता आ रहा हूँ, मैं प्रयागराज से रहा हूँ, बचपन देखता आ रहा हूँ। अतीक ने सर्वप्रथम जो अपराध मेरे नॉलेज में किया था तो वो चांद बाबा किया था। चांद बाबा एक बहुत निहायत शरीफ व्यक्ति, बदमाश ज़रूर था, लेकिन गरीबों को मसीहा था वो। उसका मर्डर किया उन्होंने। उसके मर्डर के बाद जग्गा का मर्डर किया। वहाँ से अतीक अतीक चकिया बन गए। उसके बाद इन्होंने फिर, अगर मैं उसके पहले थोड़ा जाऊँ तो आपको मैं इनके इतिहास वहाँ बताता जहाँ से ये ए बी सी डी सीख रहे थे। इलाहाबाद में, प्रयागराज में एक एरिया है सूबेदारगंज। आप जब चौफटका से सूबेदारगंज की तरफ बढ़ेंगे तो वहाँ पे एक कुआं था, वहाँ पे एक माल गोदाम भी था, तो वहाँ पे ये बैठते थे और बैठ करके वहाँ पर से रात में गुजरने वाले लोगों से लूटपाट हुआ करती थी। ये इनका पहला स्टेप था।
स्टेप था।
उसके बाद फिर चांद बाबा का मर्डर, जग्गा का मर्डर, फिर अनगिनत कोई गिनती नहीं है, ठीक है। उसके बाद अब ये क्या करते हैं, इन्होंने किसी से मान लिया कि दस रुपये लूट लिए, दस रुपये में दस पैसे गरीबों में बांट दिया, तो जो दस पैसे गरीब ने पाया वो उनके लिए मसीहा हो गया। और जो नौ रुपये नब्बे पैसे वाले जिनके लुटे हैं, दस रुपये लुटे हैं, तो वो तो भुक्तभोगी हैं, उनके पास क्या बीत रही है। अब किसी का कोई चीज़ ले लिया धमका करके। एक वक्त था कि अतीक की निगाह से लोग डरते थे और एक वक्त ये भी आया कि अतीक को बोतल खींच के लोग मार रहे थे।
जी। जी।
तो समय का जो चक्र है ना वो घूमता रहता है, पहिया घूमता रहता है। अब महाभारत से आप देख लीजिए, महाभारत में सत्य और असत्य के मामला था सारा, ठीक है। भीष्म पितामह का इसका जीता जाता रूपांतर रहे, किस तरह किस तरह मारे, जी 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 जी।
किस तरीके से
तो अब कृष्ण भगवान ने किसका साथ दिया? जिसके पास कुछ नहीं था, और जिसके पास सब कुछ था वो युद्ध हार गया।
तो डिपेंड करता है कि जिस जो व्यक्ति अपराधी है तो अपराधी के साथ जो हुआ सही हुआ या गलत हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अपराधी का मतलब है गलत करोगे तो गलत भुगतोगे।
हम्म।
जो कल हुआ परसों घटना हुई वो अकल्पनीय है।
हम्म। हम्म।
मैं मानता हूँ कि इसमें थोड़ा फेलियर रहा है, लेकिन फेलियर यहाँ पे शासन प्रशासन का नहीं रहा है, बल्कि ये अकल्पनीय चीज़ थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
कल्पना नहीं कह सकती थी कोई इस तरह करेगा, सुरक्षा में कोई कमी नहीं थी कहीं से।
हम्म। हम्म।
और जो भाजपा सरकार खुद ये जो लोग कह रहे भाजपा सरकार ने करा दिया, महाराज ने करा दिया, तो ये सरासर गलत है।
हम्म।
कभी भी कोई व्यक्ति अपने ऊपर इल्ज़ाम लेने नहीं जाएगा।
हम्म। हम्म।
यहाँ देखना ये है इससे फ़ायदा किसको पहुँच रहा है।
हाँ।
और अभी जैसा कि आज मीडिया में देखने को मिला कि अतीक ने एक चिट्ठी जो है सुप्रीम कोर्ट में भेजी थी, तो अब वो चिट्ठी खुलेगी उसमें नाम किसका आता है।
हाँ। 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 हाँ।
और अतीक भी जब अपने अंतिम समय में कुछ कहना चाह रहा था लेकिन वो कह नहीं पाया।
मिट्टी में मिल गए हैं, अब घसीटा जा रहा है।
हाँ वो वो कह नहीं पाया, तो अब उसका क्या मतलब निकलता।
जी।
और दूसरी बात देखिए, अतीक हो या अशरफ हो, अब मैं आपको बताऊं 17 जनवरी 2007 की बात, प्रयागराज में एक करेली एरिया है।
हाँ। हम्म। हम्म।
करेली 95% मुस्लिम क्षेत्र है, जहाँ वहाँ पर रात को एक मदरसे में कुछ लोग दरवाज़ा कुंडी खटखटाते हैं।
हम्म। हम्म।
जब कुंडी खोली जाती है तो तीन चार लोग वहाँ खड़े होते हैं।
हम्म। हम्म।
वो अंदर घुसते हैं, अंदर लड़कियों का हॉस्टल भी था, वहाँ जा कर के दो नाबालिग बच्चियों को उठा के ले जाते हैं और रात भर नदी किनारे उनके साथ गैंगरेप होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सुबह उनको लाके हॉस्टल मदरसे के गेट पे फेंक देते हैं।
हम्म।
एफआईआर दर्ज नहीं हो पाती है।
हम्म।
क्यों नहीं हो पाती है? किसका संरक्षण था उस पर?
हम्म।
उस समय सांसद थे Atique Ahmad, विधायक थे अशरफ, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
तो किसी तरह का कोई एफआईआर दर्ज नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
मायावती का हस्तक्षेप होता है, बहुत दबाव पड़ता है तो एफआईआर दर्ज होती है। उसके बाद पांच बेगुनाह लोगों को उठाया जाता है, जिसमें कि रिक्शे वाले होते हैं और दर्जी होते हैं, उनको फंसा दिया जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
अतीक और अशरफ खामोश रहते हैं, सिर्फ उनको बचाव करते हैं जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे और आज तक वो लोग बचे हुए हैं।
हम्म। हम्म। और लड़कियां जो थी वो मुस्लिम थी।
लड़कियां मुस्लिम थी, तो जो कि जैसे कि इस्लाम में है, इस्लाम में ज़िना हराम है, हराम का बहुत अहमियत है इस्लाम धर्म के अंदर।
हाँ। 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 हम्म।
आपने बेकसूर गरीब लड़कियों का साथ दुष्कर्म करवाया, आपने उनको बचाया नहीं, बल्कि आपने घर वालों पर दबाव बना करके उनका मुंह बंद करा दिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये तो सरासर गलत है।
हम्म।
गलत करोगे तो गलत भुगतोगे।
हम्म।
तो जो हुआ ठीक है, इसमें किसी को कोई वो नहीं है।
हम्म। हम्म।
और अपराध का अंत जो होता है वो अपराध से ही होता है।
हम्म। मगर ये जो चीज़ें चल रही हैं कि वहाँ इनकाउंटर, जो इसके समर्थक हैं वो कह रहे हैं कि पुलिस वाले अशरफ का तो इनकाउंटर कर देता है, मगर जो ये मारने वाले थे वहाँ देखा जा रहा था तमाशा।
देखिए तमाशा देखा, अब मैं हम आप यहाँ खड़े हैं, अगर मान लीजिए हमारे से ये चार बॉडीगार्ड हैं, अगर अचानक से कोई आके यहाँ पे फायर कर दे तो इनको कुछ समय लगेगा।
हाँ। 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 हम्म।
टोटल पूरा ये केस 40 सेकंड अंदर हो गया।
हम्म।
40 सेकंड, 40 सेकंड होता क्या है, 20 सेकंड तो फायर हो गया, खत्म हो गया, 20 सेकंड एक्स्ट्रा।
हम्म। बी, बीस सेकंड मुश्किल से। हाँ। हाँ।
जब तक उन्होंने समर्पण कर दिया, समर्पण करने वाले को पुलिस फायर नहीं करती है।
हाँ। हाँ।
आपने समर्पण कर दिया तो पुलिस पूरी फायर क्यों करेगी? अरे फायर कर देती, कहते ये योगी जी के आदमी थे और उसको जो है इसलिए गोली मार दी इसको।
हाँ। ये योगी जी के आदमी थे जी। जी पूरा हाँ।
तो मतलब चित भी मेरी पट भी मेरा, ना खाते बनता है ना बोलते बन रहा है।
हम्म।
तो ये तो गलत बात है, ये तो पॉलिटिक्स वाली बात है।
हम्म। हम्म।
सबसे ज़्यादा अगर इस हत्याकांड से किसी को फ़ायदा पहुंचा है तो वो फ़ायदा पहुंच रहा है समाजवादी पार्टी को और वो फ़ायदा पहुंच रहा है बहुजन समाज पार्टी को।
हम्म। हम्म।
तो इसकी जांच होनी चाहिए कि इनका क्या कनेक्शन है।
हम्म। हम्म।
और योगी महाराज देखिए साधु वाल साधु आदमी है वो उनको तो बरगलाया गया था उस दिन विधानसभा के अंदर ताकि ऐसा कुछ बोल दे वो जोश में आकर बोल दिया।
हाँ। जी।
और उसी बात को ये akhilesh yadav ने फ़ायदा उठाया और इस तरह की चीज़ों को आगे बढ़ा दिया।
हम्म। हम्म।
जो राष्ट्र की राजनीति करते हैं वो है समाजवादी पार्टी में खुल के चैलेंज करके कह सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
और उसका मैं उदाहरण दे दूँ जब सपा सरकार थी तो मुजफ्फरनगर दंगा हुआ था।
हम्म। हम्म।
उस वक्त क्या हुआ था सबको पता है।
हम्म। सब जी जी।
उसके बाद दंगे के बाद जो एक कैंप लगा था रिफ्यूजी कैंप लगा था उस रिफ्यूजी कैंप को उस वक्त के जो मिनिस्टर थे अल्पसंख्यक मंत्री आजम खान साहब तो जो मुस्लिमों को अपने आप को मसीहा समझते हैं उन्होंने बुलडोज़र चलवा दिया था।
हम्म। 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 हम्म।
ठंड की रात थी और सारे वहाँ पे जितने रिफ्यूजी थे मुजफ्फरनगर वाले सब बेघर हो गए थे कैंप से हटा दिए गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये क्या है ये?
हम्म।
आज आजम खान परेशान क्यों परेशान है? क्योंकि उनके ऊपर भी ऊपर वाले की लाठी पड़ रही है।
हम्म। हम्म।
जो गलत करेगा वो गलत भुगतेगा।
हम्म। मगर प्रदेश में ये भी तो चल रहा है कि मुसलमानों को ही टारगेट किया जा रहा है। जैसे आपने आजम खां का नाम लिया, इसमें जो लोग उदाहरण देते हैं वो कहते हैं कि जो मुसल मुसलमानों के नेता हैं, चाहे अतीक अहमद हो, चाहे आजम खां हो, चाहे मुख्तार अंसारी हो, इन्हीं को टारगेट किया जा रहा है।
देखिए टारगेट किसी को नहीं किया जा रहा। टारगेट आप सोच कहिए कि मुसलमानों को किया जा रहा है तो वो सरासर गलत है।
हाँ। हाँ।
प्रयागराज में एक वो कांवरिया बंधु हैं उनको उम्र कैद हुई कितने उनको सज़ा हुई, हुई कब से जेल में थे अब कुछ दिन पे पैरोल पे रिहा हुए हैं पैरोल पे तो क्या उनको सज़ा नहीं हुई?
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
किसके पर कितने मुकदमे हैं कौन कितना सक्रिय है?
हम्म। हम्म।
बहुत से ऐसे माफिया जो निष्क्रिय हो गए भाजपा सरकार में जैसा योगी महाराज ने कहा या तो शांत बैठो या प्रदेश छोड़ दो वो शांत बैठे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो शांत बैठे हुए हैं उन पर भी कार्रवाई होगी उनका इतिहास खत्म नहीं हो जाएगा उनको सज़ा मिलेगी लेकिन जो भी सब उछल रहे थे तो उनको सज़ा पहले देना ज़रूरी है।
हम्म। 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 मगर ओवैसी का जो इसमें स्टेटमेंट है, वो कह रहे ताला लगा दीजिए, जय श्री राम, फिर उनके नेता कह रहे हैं यही असली हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना है।
देखिए ओवैसी सबसे पहले सब, सबसे पहले तो ओवैसी का ओवैसी के फादर का इतिहास क्या है ये बताइए।
हाँ।
ओवैसी के फादर तो पाकिस्तानी सपोर्टर रहे पाकिस्तान इस्लाम मुस्लिम लीग से रहे हैं और ओवैसी की पॉलिटिक्स ही टिक रही है मुस्लिम को बरगलाने पर।
जी हाँ जी। हम्म।
जितना मुस्लिम को बरगलाएँगे उतना दूसरी पार्टी को वोट उनकी तरफ जाएगा।
हम्म।
तो ये तो ओवैसी की बात करिए नहीं।
हम्म। हम्म।
ओवैसी तो सिर्फ अपनी मुस्लिमों को लड़ाने का काम कर रहे हैं मुस्लिमों को मरवाने का काम कर रहे हैं इसके अलावा उनके पास कोई काम नहीं दूसरा।
हम्म। हम्म। मगर वहाँ से कहा जा रहा है एक बीज बोया जा रहा है देश के अंदर, मुस्लिमों के खिलाफ ये बीज बोया जा रहा है, अति हिंदूवाद जो हिंदू राष्ट्र बार बार बोला जाता है वो यही तो है।
देखिए हिंदू राष्ट्र तो हिंदुस्तान है ही है।
हाँ।
हिंदू राष्ट्र किसे कहते हैं? ये मुस्लिम राष्ट्र किसे कहते हैं?
हाँ। हाँ।
भाई हिंदू राष्ट्र तो ये है ही जो बहुसंख्यक हो उसका राष्ट्र है वो।
हाँ।
या हिंदू बहुसंख्यक संख्या में है तो हिंदू राष्ट्र तो है ही है।
हाँ।
अब किस तरह से हिंदू राष्ट्र कराया जाएगा?
हाँ।
क्या मुस्लिमों को बाहर कर कराया जाएगा? ऐसा नहीं, मुसलमान कल भी यहाँ का नागरिक था आज भी है और जितने मुस्लिम हैं चैलेंज से कह सकता हूँ सबका डीएनए जो है वो आप देखेंगे तो हिंदू ही मिलेगा डीएनए।
हाँ। जी। मगर ये जो पूरी की पूरी परिकल्पना रही, चाहे असद वाला हो, इनकाउंटर पे भी तो कर रहे थे akhilesh जी, ममता बनर्जी कह रही हैं वो तो स्तब्ध हैं, इस तरीके की कानून व्यवस्था देख के वो स्तब्ध हो गए।
ममता बनर्जी के प्रदेश में डेली पचासों लोग मारे जा रहे हैं, बेगुनाह मारे जाते हैं, वो उनकी सरकार वहाँ दबा देते हैं।
हाँ।
और यहाँ पे जो कि अपराधियों सफाया अगर हुआ किसी तरह से अपराध है तो उसको अपराधी काउंटर किया गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
काउंटर ऐसे नहीं कैसे नहीं इसको गोली मार दी गई भाई उसने पहले गोली चलाई तो दूसरी गोली पुलिस चलाई अपनी आत्मरक्षा में।
हम्म। हम्म।
तो इसमें ममता बनर्जी का बयान की बिल्कुल मैं निंदा करता हूँ। अपना राज संभाल नहीं पा रही है, प्रदेश में दखल दे रही है।
हम्म।
तो उनका सपना है दिल्ली में बैठना, तो वो जो कि कभी हो नहीं सकता पूरा।
हम्म। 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 मगर आप जो कह रहे हैं रामगोपाल यादव आजकल चर्चा में है, वो तो बयान दे रहे हैं कि माफिया अतीक अहमद कोई माफिया नहीं है, ये तो, ये तो मीडिया ने उनको माफिया बना रखा है, एक में तो सजा हुई थी उनको।
देखिए, उनकी नज़र में तो पूरे समाजवादी पार्टी फरिश्ता है, फरिश्तों का गढ़ है।
हाँ। जी।
समाजवादी पार्टी में कौन बदमाश नहीं है।
हाँ।
समाजवादी पार्टी जब सरकार थी तो आम नागरिक, आम महिलाएं क्या रोडों चल पा रही थी?
हाँ। हाँ।
जिसको देखो उठा लिया जाते थे, गाली गलौज, लूटपाट, आज दिन का मामला था। ये अतीक का जो मैटर हुआ था, ये जो मदरसा कांड हुआ था, उसमें मुलायम सिंह की सरकार थी।
हाँ। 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 हाँ।
मुलायम सिंह ने एक बार उन बच्चियों के घर मिलने तक नहीं गए थे और उनको वोट चाहिए मुसलमानों का।
हाँ। हम्म।
तो सपा तो बिल्कुल यादव पार्टी, यादववाद पार्टी है, परिवारवाद पार्टी है, उसके अलावा उनके पास कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
उनका काम मुसलमानों को बगला।
हम्म।
आज ये बताइए, सपा सरकार में रही, सपा सरकार में यादवों के अलावा मुसलमानों को क्या भला हुआ?
हम्म। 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 हम्म।
मायावती सरकार रही, एस सी एस टी के अलावा किसका भला रहा?
हम्म। हम्म।
मुसलमानों कौन से पद पे आज बैठे हुए हैं?
हम्म।
सबसे ज़्यादा सरकारी नौकरी में अगर कोई किसी सरकार में मुसलमान है तो वह भारतीय जनता पार्टी सरकार में, और आयोग वगैरह में सबसे ज़्यादा मुसलमान हैं तो भारतीय जनता पार्टी सरकार में।
हम्म। आप क्या कहेंगे भैया, क्या नाम होगा आपका?
मेरा नाम मोहम्मद हफीज़ है।
मोहम्मद जी, ये जो पूरा प्रकरण हुआ, कहा जा रहा है मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है, भाईचारा समाप्त हो जाएगा, प्रदेश की सरकार कुछ संभाल नहीं पा रही।
जी। ऐसा भाई मुझे तो नहीं लग रहा है, मैं भी मुस्लिम हूँ, ठीक है, और आज तक हमें तो कोई दिक्कत नहीं हुई और ना ही उत्तर प्रदेश में कभी कोई दिक्कत हुई मुस्लिम को।
हाँ। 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 हाँ।
कोई मुस्लिम बता दे कि हमें हमें टारगेट किया गया हो और जो गलत करेगा जाहिर सी बात उसके साथ गलत होना ही होना।
हाँ। हाँ। तो ये जो अतीक प्रकरण रहा है, इस पे आप क्या कह सकते
तो उसमें देखिए, मेरा सीधा सिद्धांत भैया, बुरे काम के नतीजा बुरे हैं, चाहे जो हो।
हम्म।
और हमारे माननीय योगी जी ने ये साफ कहा है कि वहाँ जात और धर्म का कोई मामला नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर जो भी गुंडा माफिया हैं उनके साथ कार्रवाई उचित होगी।
हम्म। हम्म। उचित होगी। और वो का समाजवादी पार्टी कह रही भाईचारा समाप्त हो रहा है प्रदेश के अंदर।
कहाँ भाईचारा समाप्त हो रहा है? क्या समाजवादी पार्टी दूध की धुली हुई है क्या?
हाँ।
मुझे तो नहीं लग रहा दूध की धुली।
हाँ।
इससे पहले तो जब उनकी सरकार थी तब तो बहुत गुंडाई होती थी।
हाँ। और ये हाँ, और ये जो बुलडोजर चल रहा है?
हाँ, याद यादव नहीं उलटते थे। बुलडोजर किसके ऊपर चला है?
हाँ।
कोई शरीफ आदमी के ऊपर चला हो बताइए।
हम्म। बुलडोजर पे ही सवाल उठ रहा है, कह रहे हैं तीनों पकड़े गए, इनके घर क्यों नहीं बुलडोजर चला दे रहे हैं बाबा?
देखिए, कब पकड़े गए हैं?
हाँ। जी।
परसों पकड़े गए, दो दिन हुआ ना, समय थोड़ा दीजिए, कोई बख्शा नहीं जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ, उनका तो खुद का घर भी नहीं है।
नहीं, घर खुद का हो ना हो, किसी जो जो भी अपराधी हैं उनको नेस्तानाबूद करने का काम आदरणीय योगी महाराज जी कर रहे हैं और आगे भी होता रहेगा काम।
जी। हाँ। हम्म। हम्म।
इसको किसी धर्म से मत जोड़ें।
हम्म।
अपराधी अपराध जो होता अपराध जो करता है वो अपराधी कहलाता है और अपराधी के साथ किसी रियायत के मोद में हमारी भाजपा सरकार नहीं है।
हम्म। मगर इसमें भी कहा जा रहा है बुलडोजर पे सवाल उठते हैं, जैसे हम लोग बात कर रहे थे, लोग बोल रहे हैं कि बुलडोजर अगर चलाना मतलब करना है तो अती, अगर अतीक ने किया है या उनके उन्होंने किया है, जो भी करता है तो उन पे कार्रवाई कीजिए, आप पूरे परिवार का घर क्यों गिरा देते हैं?
देखिए, गेहूं सा घुन पिसता है, ये पुरानी कहावत है।
हाँ। हाँ।
और परिवार पूरा जो है वो अपराध में लिप्त था, बिना सहयोग के कोई काम नहीं होता।
हाँ। हाँ।
आज तक शाइस्ता परवीन अपराधी अगर नहीं होती तब तक हाजिर हो गई होती, हाजिर क्यों नहीं हो रही है?
हाँ। हाँ। हाँ।
उनको किस बात का डर है?
हाँ।
ठीक है ना। और जो अगर ये इनका लड़का असद अगर अपराधी नहीं था तो क्यों भागता?
हाँ। हाँ।
अगर वो आज सरेंडर कर दिया होता तो क्या गोली मारी जाती उसको?
हाँ। हाँ।
काउंटर हुआ होता उसका नहीं हुआ होता।
हाँ।
अगर अपराधी जो नहीं है तो उसको कानून से डरने की ज़रूरत ही नहीं है।
हाँ। हम्म।
कानून से वो डरता है जो अपराधी है।
हम्म।
इससे ज़ाहिर होता है कि आप अपराधी हैं, पूरा परिवार अपराधी से ज़ाहिर होता है ये।
हम्म। हम्म।
अतीक की जो मौत है, इससे पॉलिटिकल जिसको फ़ायदा मिल रहा तो मिल ही रहा है।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनके नाम, जिनको अतीक की बेनामी संपत्तियाँ उनके नाम पर हैं, जिनके जो अमाउंट है उसका अंदाज़ा हम आप नहीं लगा सकते, वो कई हज़ार करोड़ में होगी, क्योंकि कभी भी कोई भी माफिया अपने नाम से संपत्ति नहीं लेता है, वो संपत्ति जो भी लेता है वो दूसरों के नाम से लेता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हो सकता है कि इसी में से किसी ने उसको मर्डर करवा दिया हो कि ताकि उसकी संपत्ति उसके नाम हो जाए।
हम्म। का हम्म।
क्योंकि देखिए एक बेटा मारा गया, अतीक दो भाई थे, दोनों ख़त्म हो गए, पत्नी फरार है, दो बेटे जेल में हैं, दो बेटे बाल विकास उसमें हैं, बाल बाल सराग्राम है जो कि अभी माइनर हैं।
हम्म। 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 बाल सुधार गृह। हम्म।
तो इससे प्रॉपर्टी कनेक्शन भी इसको जोड़ा जा सकता है, ठीक है।
हम्म।
और अभी इसमें एक ये आ रहा था कि कोई सफ़ेद पोस्ट दिल्ली में नेता है जो सपोर्ट कर रहा था और हथियारों का जिक्र भी आया, उसके तो भाई आगे इंक्वायरी चल रही है, तो हो सकता है ये कनेक्शन भी हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं इस बात की गारंटी से कह सकता हूँ कि ये सब खुलासा होगा, आने वाले वक्त में सारा खुलासा होगा, जो दोषी हैं वो सब पकड़े जाएंगे।
हम्म। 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 असद पे भी चला कि बच्चा है, बच्चे को मारा गया इस हाँ।
देखिए बच्चा क्या जो बालिग है तो उसको बच्चा नहीं कह सकते, और अगर वो बच्चा है तो फिर वीडियो सीसीटीवी कौन आया है।
हाँ। हाँ।
और दूसरी बात देखिए, एक वीडियो वायरल कुछ दिन पहले हुआ था जिसमें असद मेरे ख्याल से रहा होगा बारह तेरह साल का, गोली चलवा रहा था शादी बारात में, तो बच्चा तो वो भी है, तो इसमें कसूर तो बड़े का है, और कसूर की सज़ा जो है वो सब पूरे परिवार को झेलनी पड़ी उनके, क्या लड़का भी गया, खुद भतीजा भी, चाचा भी गया, बाप भी गया, तो इसमें दोषी पूरा परिवार है बस।
हाँ। हाँ, जो गोलियां चला रहा बारात में। हाँ। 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 शाइस्ता कह रही थी, कह रही बेटे को नहीं लाना चाहिए था, तो अतीक अहमद ने कहा था कि अठारह साल बाद मुझे वो शेर का बच्चा है, मुझे नींद मिल।
देखिए अतीक ने एक और बात बोली थी कि या तो मुझे मार दो नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगा, ये बात अतीक ने दो दिन पहले बोली थी।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये सब चीज़ें जो फ़ायदा किसी ने उठाया है इसका, और ये फ़ायदा या तो उठाया है जो बिल्डर्स हैं जिनकी पास संपत्ति अतीक की थी, या फिर पॉलिटिकल फ़ायदा उठाया गया।
हम्म। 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 पाकिस्तान का भी नाम आ रहा था, आईएसआई का भी नाम आ रहा था सब।
हाँ, सबसे ज़्यादा जो जो निशाना मेरा है वो है उस व्यक्ति के ऊपर जिसका नाम आया था, सफ़ेद पोश व्यक्ति जो दिल्ली में बैठा हुआ। वो कौन व्यक्ति है?
हम्म।
पूर्व सांसद है वो। अब कौन है इसकी तो सीबीआईडी सीबीआई जांच होनी चाहिए इसकी तो, तभी नाम उजागर उजागर होगा।
हम्म। हम्म। चीज़ें मतलब आपका कहना है कई लोगों का नाम गर्द में था, उससे पहले अतीक को गर्द में डाल दिया गया।
हाँ, लेकिन मैं मुझे ये पूरी आशा है कि इस पूरे प्रकरण का योगी आदित्यनाथ जी जो है उजागर करेंगे और जो दोषी है वो फांसी के फंदे तक पहुंचेगा।
हाँ।